शर्षी प्रासुदेव उसका कहना है कि ओशो है जो पुने जन्म लेके आया कि किसी ने कहा मुझसे कहना कि क्या रहे सवामी जी क्यों चक्कर में पड़े हो है ना अरे दो-चार हजार अभी उसके लाइक करने वाले हैं आप जैसे व्यक्तिक बोलो के तो और कंट्रोर्स ही प पहले चूतिया बना कर चले लंगे तुम सब को के बाद आना नहीं होता फिर आगर में ब्षोतिया बनाने कि मैं मरने से पहले दो महीने पछले पर मुझे यह लगा कि मेने अपने शन्याशियों से कहा है कि मैं एक बार और आ सकता हूं क्यूंदा में लेक muss on है हा ओन थोड़ा सम्मेरा एक संदे मैं इस पर संदे उठा रहा हूं टेक्निकल संदे है और मैं यह बता देता हूं कि मित्र ओशो मुझे कोई आपती नहीं है कि तुम हो या नहीं पहली बाद ये बात पके तुम सिद्ध कर दो कि तुम ओशो तब भी मैं तुम्हारे पैर्स कुने न गोर्ण सब्सक्राइब रहा है कि प्रयाम करने के लिए गड़ीन कोशो को मानने वाले सभी लोग इस समय कागज पैंसिल उठा लें तो सबसे पहले हम लोग यहां जिस चर्चा के लिए आज उपस्तित हुएं उसकी बात कर लेते हैं तो सबसे पहले चर्चा है इस बात पर कि इस समय बिहार का एक यूवक है जिसका नाम है शर्षी वासुदेव तो सची वासुदेव की उम्र 27 साल है और उसका कहना है कि ओशो की मिर्ट्यू के 5 साल बाद मतलब उसका पुनर जनम हुआ जो पुनर जनम लेकर आया और इस समय उसके वीडियो चल रहे हैं जिसको पहुंचाया कुछ लोगों ने हम तक तो आप लोगों ने भी देखे तो पह गल हो मतलब मेरे बहुंचाया ज़ने की ओषो है मतलब मेरे नजर में तो ऐस जो यह भीर विद्ति ज़ो और देखती छृच्छा कि झेपे जब और को कि आवाज में जिब रदाधिम थैप उसमें नहीं आ रहा हैं चाहिए हाथ से कितना इकशन कर दो इंधान है आँ मों को तुम बता कोई प्रश्चन है अग्रेसिव नहीं लगते हैं और मैं अपनी कल्प ना करूं तो मैं यह सुथिक अगर वापस आते तो और धमाकेदार होते हैं यह तो और ज्याद़ तुम लोग ऐसे संदे उठाते लोगे दमाकेदार होने में क्या है तुम लोग उसकी इंसाइड करो के तो और जादा एक्टिव हो जाएगा खेर चलो पहले में तुम लोग की नजरी और किसी का कोई मेरा क्वेश्चन यह ता सगा कि मुझे जैसे लगता है कि उसने शीला को अब बता है तो वो मतला इक तरीके से उसके प्रक्षम जा रहा है कि क्या यह वाकि वही तो नहीं कुप होने के चांस कम है तो जिस पर बताएं बताएं कि अब शीला का वीजिता दिख रहा है वाईसे कुछ कर रही तो बीच में नाग भी तो पहुंच सकती मुझे पता नहीं मैं उस वीडियो को फूरा देखा नहीं तो मैं उसको कुछ ज़्यादा चिपड़ी नहीं कर सकता है हम आखिर बात करने क्यों बैठे हैं इसके उपर पहली बात तो यह है कि बहुत से लोग होंगे जो पहली द्रस्टी में उसको नकार कर देंगे बहुत से लोग होंगे तो उसको स्विकार भी कर देंगे है जिस्विकार करने वाले के अपनी सोच यिसके कर रहा है कि मैं ने दोनों को गल्ट कहरू है Long की सुविकार करने वाले की कि अपनी सोछ है जिसके कारन prinember तो यही तो हुआ है धर्मों में आज तक हुआ क्या है यही तो हुआ है इसी इसी बात के कारण ही तो लोग मानते हैं तो जो लोग मान रहे हैं इसका मतलब और ऑशों ने अपने ऐसे अनुवाईए घटे किये थे जो इस तरीके की बातों को मान लें तो मैं पहली बात तो यहां पर ओसो के सारे सन्यासियों कर лай गोथ बहुत सारे व्रयर घझाते जो उनको मानद रहें और जो नहीं मान रहें उनका कारण कोंग भिंध नहीं है उनका कारण भी से इन और ये भी समझो को सच्छे होने की की विट महाने ह सच्छी होने की फिलिंग कारी की नहीं आ रही कि jne il क Навे इसका मतलब कोई कर अब यो जाक विट मिपट जाएंगे वब को रहा जा तो यह तो यह असरोस से चिलाने हैं तो लोए अश्रम दो चल रहे है करट चल रहा है सब हो क्या रहा है यहीं तो हो है सजय कर between Financial तुमानों तो बात हो तुमारे सामने आये बोले इस बार हम रेप करेंगे तौम मानों सो बात हो इस बाrd रही करें कि घ्लास लेकर विंतstr अब देखों पोशों को मानने वाले सभी लोग इस समय कागच पैंसिल उठा लें कि तुम नों मत उठाना नहीं तो हम बोलें किस से हैं तो सभी लोग कागज-पैंसे रुठा लें कागज-पैंसे रुठाके तुम ऊष्व को किसलिए मानते हैं इसका आधार लिखो किसलिए मानते हो तुम सब लिखो कुंडली जागन के अच्छा बोले थे कुंडली जगा देते थे तुम सब लिख लो तुम सब लिख लो पहले कि किसलिए मानते थे फिर देखो कि तुमारे मानने के कारण से में एकार्णों के अधार करोगे एक करो तुम सचाई के लिए बढ़ी कहां रहे हैं कि मैं जब इस पर बात उठाया तो पहली बात मैं सचाई तरफ नि बढ़ रहा है इस बात को इस पर्च कर दूँ जब पहली बात मुझसे किसी ने कहा था कि ये वीडियो इस तरीके काया है तो मेरा पहला इस्टेटमेंट ये था कि अगर मैं तो बोल रहा हूं सुन लो मैंने का अगर मादर्चोद ये सिद्ध कर दे कि वह और है तो पहले चार जूते मैं आरूंगा कि बोस्वड़ी के पिछली बार चूतिया बनाके चल वो तो उन्होंने कहा था कि वो एक जनम और ले सकते हैं ऐसा है अच्छा नियती ने जो कहा वो उसी आधार को बनाके जो कल वीडियो देखा उसमें उसने कहा कि मैं मरने से पहले दो महीने पहले मुझे ये लगा कि मैंने अपने सन्याशियों से कहा है कि मैं एक बार और आ स तो क्यों ना मैं यह उसका स्टेटमेंट है है ना अब इस पर थोड़ा सम्मेरा एक संदे मैं इस पर संदे उठा रहा है और मैं यह बता देता हूं कि मित्र ओशो मुझे कोई आपती नहीं है कि तुम हो या नहीं पहली बात पक्किये तुम सिद्ध कर दो कि तुम ओशो तब मुझे एक चीज का बड़ा मज़ा आएगा जिसका मज़ा आज तक नहीं आया और वो मज़ा यह है कि मुझसे कभी किसी ने पूछा था कि अगर उसो जिंदा होते तो आप क्या करते तो मैंने कहा था कि इलाके में एक ही रहेगा वो यह मैं मैं पहली बारे कैसे व्यक्ति से तरक करना पसंद करूँगा जिसके तरकों की काठ को कहता नहीं कि मुझे भी आज तक मिला है तो मैं इस अपने मज़े को पूरा कर लूँगा अब हार जाओं तो भी ठीक जीजाओं तो भी ठीक मुझे कोई पता नहीं मजा तो आये कं से कम संभोग तो हो प्रेग्नेंट हो ना हो उससे क्याल लेना देना तो एक संभोग उस देशना का सहरा लिया कि बुद्ध ने अपने जाने से पहले क्या त्यारी कराई थी अशरीरी लूप से लोगों को अपलब्द होने की साती साथ क्रश्ण का भी इस तरीके से रहा कि क्रश्ण अपनी मूर्ति के मात्रम से हजारों साल यात्रा किये जो जो बुद्ध के प्रफ रहे थे उनको मरने के बाद उसको की फीलिंग आये ऐसे ही क्रस्ट ने की जाने के बाद करें की मूर्ती में वो स्वरूर शुपाया था कि 5000 साल बाद मीरा भी उन्हें पहचान सकते हैं है तो यह उसकी त्यारी कर रहे चलो त्यारी कराटे करवा दे तुम्हें दो महिने पहले यह ख्यालाNew ले सकते हीं वो भी कि इनने के स्ट्रेट्मेंट दिया था इसके कारण ले ले लेते तो अगर तुम्हें 2 मेंहें पहले से से तुमने ले लिया था तो उसी वक्त तुम्हें वाइट रोब बंग करवा देना चाहिए तो यह बात थोड़ी सी अभी थोड़ी सी और एक बात आती तो बड़ी मज़ेदार है मैंने अपने इसिर्शम में कई बार कहा है मैंने कहा है अगर जिन्दा होते तो बहुत सी चीजिशों में पर कर रहे होते हैं जिसमें सारवादी बात है और से भटके कि न किए विधियो अत्य है है कि बटके सन्यासी अब उसी पे मैंने एक छोटा सा इसको और वीडियो देखा जिसमें वो बोल रहा है कि अब मैं आया हूं माथे पे हाथ रखे कुंडली जागरन कर कि अच्छा लगा मुझे सुनके अच्छा लगा लेकिन यह माथे पे हाथ रखे कुंडली जागरन का चूतियापा शुरू किस नहीं किया था तुमारे एक बार के इस बात के लिए से काफी है कि तुम अगर खुस्द्ध कर देते हो कि तुम्हारे इस स्टेट्मेंट में तुम फस्ते हो कि तुम पहले चूतिया बनाके गए तो तुम अब भरोसा तुम पे कैसे करें अब भरोसा कैसे करें तो मैं पहली बात नहीं कर दो मुझे भरोसे की मुझे तो भरोसे की कोई जरूती नहीं मैं बरोसा ना दाड़ी वाले बाबा पर ठीका था कभी ना कभी किसी ओशो के तार्किक होने पर ठीका था मेरे लिए इसकी परिफाश्य बहुत अलग थी मेरे लिए बहुत हमेशन से अलग रही मेरे वूशो का मतलब वो कभी रहा ही नहीं जो लोगों समझते रहे हैं अर नह स्थान्याती ता में आहिंसा सन्यासी हूं जो की बातों को फालो कर रहा हूं यह नीमी के MLब किया कि विर्यक्ति की मूरताओं का यह और दे सिंधी के मिर अनक परके सके तो मैं यहां पर बात कर रहा हूं या जो मैंने इस मुद्ध्य को उठाया है उस मुद्ध्य को उठाने का मेरा उद्देश यह है कि इससे बहुत सारे भ्रह्म गिरेंगे अगर उशो वह सिद्ध कर देता है कि उशो है तो बहुत सारे भ्रहम गिरेंगे और अगर वह नहीं सिद्ध कर पाता है तो भी बहुत सारे भ्रहम गिरेंगे कम से कम एक भ्रहम तो गिरेगा कि अरे मूड हूं किन बातों पर तुम उशो को पकड़के बैठ गए किन बातों प दो-चार हजार अभी उसके लाइक करने वाले हैं, आप जैसे व्यक्तिक बोलोगे तो और कंट्रोवर्स ही पा जाएगा, और पढ़ जाएगा, मुझे इससे लेना देना नहीं, मैं तो चाहता हूँ वो इतना फैले कि पूरी दुनिया उसको सुने, और पूरी दुनिया सुन बहुत सारे प्रश्ण करूना, जिससे उनकी बेवकूफिया गिराने में मरद मिलेगी, तब समझो बात को, मैं फिर कह रहा हूँ, अगर उसने पूरी दुनिया में अपने को सिद्ध किया, तो उससे बहुत सारे प्रश्ण मैं करने को तियार हूँ, जिससे धर्म जगत की प्रश्ण करूंगा, और अगर वो नहीं है, और उसको जो मानते हैं, फिर उन से प्रश्ण करूंगा कि तुम्हारा किस आधार प्रिटिका था, मैं एक सीरी सी बात बता देना चाहता हूँ, मुझे कोई लेना देना नहीं है, और शोन एक बार बहुत पहले कहा था ऐसे, कि मैं लोग प्रश्ण करते हैं, मुझे से कोई लेना देना नहीं, उन्हें प्रश्ण क्या किये, मैं उनके प्रश्णों की खूंटी पे अपने उ उस चीज के लिए जो वास्त विक्ता है जो सत्य है और जो सहज है मेरे धर्म में मैं अपनी बात पर दोता हूं मेरे धर्म में किसी तरीके की ध्यान की मूरता की दुरूत नहीं है मेरे धर्म में सहज होके जीवन जीने की गुरूत है मेरा धर्म व्यक्ति पर आधारित होगा क कोई व्यक्ति क्या खाना चाहता है क्या नहीं मेरा धर्म इस बात पर आधारित होगा कि कोई चिकन हाथ में लेके बीर का गिलास हाथ में लेके भी सन्यासी हो सके और कोई सारी सुभधाएं उपलब्ध होने के बाद भी शांत होके बीट में बैठके सन्यासी का दर्शन कर सके दोनों ही तरीके के व्यक्ति मुझे चलिए अगर कोई नॉन्वेश खाता है तो ऐसा नहीं है कि मैं उसका सुईकार कर दूँगा और कोई नहीं खाता है तो इसका मतलब यह नहीं मैं उसके मुझे ठूस दूँगा लेकिन इन आधारों पर धर्म खड़े हुए जिसमें से मैं कहता हूं ऐसे शन्यासी शामिल है इन आधारों पर खड़े हो गया क्या खाते थे जर्से कपड़े पहनते थे आप जलो दूनिया में इससे ज्यादा प्रेमपूर्ण शब्द दूसरा हुआ नहीं जितनी सहस्ता से यह गाली की मून निकलती है उतनी सहस्ता से तो ओमने निकलता है ना तो यह सहस्तम शब्द है लेकिन इसको गंदा किस नहीं किया है अगर सोचो जो्ट का मतलब आम होता पर हुआ और मा का मतलब जो है वो दशारी होता तो मादरशोठ का मतलब दशारी आम हो जाता यह कि रही पिसने बनाएं कि सैंगा ले कौन ě बहने लग्फ रामात्मा का मतलब याली ही समझे इस टुम ने समझ कि तुम ने बनाए शलब को मैं कहता हूं जो तुम तुस्ते से एक बार कहा था अश्टावक्र एक परोचंग के दौरान राजा जनक से तू जीवन दुख है और किया तुम से कहता हूं कि तू जान शब्द वियर्थ है कान्पान वियर्थ है कपड़े प्रेका सारी जी ने वियर्थ हैं इवन कि सबसे बड़ी धर्म जगत की जो मूर्ता है वो मोख्ष है और मैं कह रहा हूं कि जो व्यक्ति मोख्ष को त्यागने का सामर्थ दिखाता है वही मोख्ष का दिखारी है फिर इस पर बात करेंगे अगर यह लगा चाहें तो मुझसे भात कर सकता है और मैं चाहूँगा कि वो मुझसे बात करें और मैं उससे प्रश्ण करूंगा कुछ जिसके वो उततर दें और ऐसे प्रश्ण करूंगा जिससे वो लड़का अगर वास्तविक है तो दुनिया के सामने आए कि यहां यह ओशो है और अगर यह भ्रम में है तो उसके भ्रम गिलाने में उसका सयोग करूँगा ताकि वो सहच जीवन जी सके और उसको सखा परिवार में रहने के आवंतित करूँगा कुछ दिन रहके उसे हम जिन्दगी की मूरता उसे बाहर लाने में काम कर सकें मेरे दूनों प्रयास रहें तो फिलाल आज जो है इतना ही यह संदेश जो है वो लोगों तक पहुंचना चाहिए और ऐसे ही जब बात चली है अब सच है जूट है इस पर तो चर्चाएं बहुत होई तो ऐसी मैं करें तो मेरा आठ सितंबर क कि मिर्ती हुई थी तो एक बार किसी ने मुझसे कहा था कि आप जैसे लगते हैं पूशो के भी बात हैं आठ से दंबर को आपका जनब हुआ तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है फिलाल मेरे पुत्र तक मेरा संदेश पहुंचा दो कि उसका बाप जो है उसे पुकार रहा है उसे से बातचीत करने को त्यार है और वास्ता में मेरा पुत्र है तो मैं चाहूंगा मेरा पुत्र फिर से बड़ा आश्रम बनाए जिसमें मैं यह कहके कि मेरे पुत्र ने आश्रम बनाया थोड़े दिन विच्रण कर सकते हूँ कि परांदे